बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग 10th class की physics chapter number 18 atomic and nuclear physics का जो नेक्स्ट टॉपिक है 18.4 न्यूक्लियर ट्रांसम्यूटेशन के जो सब हेडिंग है nature and properties of radiation, इनको स्टडी करेंगे। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने स्टडी किया था कि जो हमारे नेचर रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं, नेचुरल रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स, ये थ्री डिफरेंट टाइप्स की रेडिएशन जो है वो एमिट करते हैं, जिसमें हम लोगों ने बात की थी कि अल्फ़ा पार्टिकल्स, फर्स्ट वन को हम लोगों ने स्टडी किया था कि ये अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं, सेकंड वन वो थे, वो थे हमारे बीटा पार्टिकल्स, और लास्ट वन थी वो थी हमारी गैमा रेडिएशंस। ठीक है, इस तरह से हम लोग गैमा को शो करते हैं, या गैमा पार्टिकल्स या गैमा रेडिएशंस। तो जो हमारे जितने भी ने-, नेचर रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं वो थ्री डिफरेंट टाइप्स की रेडिएशन जो है वो एमिट करते हैं। आइदर वो तो या तो वो अल्फ़ा पार्टिकल्स होंगे या बीटा पार्टिकल्स या गैमा पार्टिकल्स। अब हमें ये किस तरह से पता चलेगा कि जो हमारे नेचर रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं वो इन तीनों में से कौन, कौन सी रेडिएशन जो है वो एमिट कर रहे हैं। मीन्स के जो रेडिएशन एमिट हो रही हैं वो अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं या बीटा पार्टिकल्स हैं या, अ, गैमा रेडिएशन हैं। तो वो हमें किस तरह से पता चलेगा वो हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग अल्फ़ा पार्टिकल्स की बात करते हैं। ठीक है, अल्फ़ा पार्टिकल्स को हम लोग ज़रा स्टडी करते हैं। तो अल्फ़ा पार्टिकल्स जो है वो बेसिकली क्या होते हैं, जो हमारे अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं ये बेसिकली हमारे हीलियम न्यूक्लियाई होते हैं। ठीक है, ये हमारे हीलियम न्यूक्लियाई है, ये हमारा एटॉमिक मास और ये हमारा atomic number. Atomic number it means कि ये हमारे पास है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, ठीक है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, और ये हमारे पास number of protons plus number of neutrons, क्योंकि ये एटॉमिक मास है तो इसलिए ये आएगा नंबर ऑफ प्रोटॉन्स प्लस हमारे स-, साथ में क्या आएगा number of neutrons, number of neutrons. तो इट मीन्स कि जो हमारे हीलियम न्यूक्लियाई है इसमें हमारे पास क्या आ जाता है, हमारे पास एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर, जिसमें हम लोग एटॉमिक नंबर में देखते हैं नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और एटॉमिक मास में number of protons plus number of neutrons. तो अ-, अगर हमारे एलिमेंट्स ऐसे एलिमेंट्स जिनका जो है वो एटॉमिक, अ, जिनके पास बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होंगे जिनके न्यूक्लियस में, वो जो रेडिएशन एमिट करेंगे, मीन्स कि ये हमारा कोई भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ठीक है, इसके न्यूक्लियस के अंदर अगर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हमारे पास बहुत ज़्यादा है तो ये जो रेडिएशन एमिट करेंगे ये हमारी अल्फ़ा पार्टिकल्स होंगी।
ठीक है। तो इट मीन्स कि अल्फ़ा पार्टिकल्स किस पे डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है कि किसी भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट के न्यूक्लियस के अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स वो कितने हैं। अगर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर न्यूट्रॉन्स बहुत ज़्यादा होंगे तो वो जो रेडिएशन एमिट होगी वो हमेशा अल्फ़ा पार्टिकल्स होंगी। इसी तरह अब हम लोग बीटा पार्टिकल्स की अगर बात करें तो बीटा पार्टिकल्स हमारे बेसिकली क्या होते हैं, हमारी इलेक्ट्रॉन बीम होती है, ठीक है, या मीन्स के ये हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन्स में अगर हम लोग देखें तो इसमें क्या होता है कि जो हमारे नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है वो माइनस में शो हो रहे हैं, ठीक है। इट मीन्स कि यहाँ पे नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जो है वो as compare to number of protons जो है वो ज़्यादा है। तो इसका मतलब है कि ऐसे हमारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जिनके अंदर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जो है वो as compare to number of protons जो है वो ज़्यादा होंगे, तो वहाँ से जो हमारी रेडिएशंस एमिट होंगी वो हमारी कौन सी रेडिएशंस होंगी, वो हमारी बीटा पार्टिकल्स होंगी, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स पे कि जब भी हम लोग रेडिएशंस को हम लोगों ने आइडेंटिफाई करना है कि हमारी कौन सी रेडिएशंस एमिट होंगी, तो हम लोग देखेंगे कि उस एलिमेंट के न्यूक्लियस में नंबर ऑफ प्रोटॉन्स या नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जो है वो कितने। अगर नंबर ऑफ प्रोटॉन जो है वो as compare to number of neutron जो है वो कम होंगे तो वहाँ से जो रेडिएशंस हमारी एमिट होंगी वो हमेशा बीटा पार्टिकल्स होंगी। इसी तरह जो हमारी लास्ट वन है वो है हमारा गैमा रेडिएशंस, ठीक है, या गैमा रेज आप कह लें, गैमा पार्टिकल्स कह लें, ठीक है। अब हमारी गैमा रेडिएशन जो है वो कब एमिट होती है, जब हमारा जो न्यूक्लियाई है वो एक्साइटेड स्टेट में हो, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो, ठीक है। तो जब भी हमारे न्यूक्लियस जो है वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो है वो एक्साइटेड स्टेट में होते हैं तो वो डी एक्साइटेड स्टेट में आने के लिए जब रेडिएशंस एमिट करते हैं तो वो हमारी रेडिएशंस हमेशा बीटा पार्टिकल्स होती हैं, ठीक है। डी एक्साइटेड स्टेट, जब भी वो एक्साइटेड स्टेट से डी एक्साइटेड स्टेट में आएंगे तो वो जो रेडिएशन हमारी एमिट करेंगे वो हमेशा क्या होंगे, हमारी बीटा पार्टिकल्स होंगी। ये हम लोग ने इनकी नेचर की बात कर ली कि जो हमारे radio nature radio active elements हैं जो हमारी रेडिएशन एमिट करते हैं थ्री डिफरेंट टाइप्स के, अल्फ़ा बीटा और गैमा, उनकी नेचर्स नेचर कैसी है। अब हम लोग उनकी प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करेंगे कि उनकी जो रेडिएशन है उनकी किस किस्म की प्रॉपर्टीज़ हैं, ठीक है, वो कौन से इफ़ेक्ट जो है वो कॉज करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा इफ़ेक्ट है जिसको हम लोग स्टडी करेंगे वो है हमारे आयोनाइजे आयोनाइजेशन इफ़ेक्ट। तो सबसे पहले हम लोग आयोनाइजेशन को स्टडी करेंगे।
तो आयोनाइजेशन बेसिकली क्या है कि अगर हमारे पास फॉर एग्जांपल कोई भी एटम है, ठीक है, ये उसका एटम का न्यूक्लियस है, ये उसके शेल्स हैं, ठीक है, इस तरह से मैं शेल्स बना देती हूँ, ये हमारे शेल्स हैं, ये न्यूक्लियस है और शेल्स के अंदर क्या हमारे पास होते हैं, हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो कि क्या कर रहे होते हैं, रिवॉल्व कर रहे होते हैं अराउंड दी न्यूक्लियस, ठीक है। अब क्या होगा कि अगर कोई भी रेडिएशन जो है वो आती है, रेडिएशन से हमारे बेसिकली क्या है, एनर्जी जो कि ट्रेवल करती है in the form of waves, ठीक है। जब रेडिएशन जो है वो इस एटम के ऊपर फॉल करेंगे, सबसे पहले जो ये हमारा एटम जो है ये बिल्कुल न्यूट्रल फॉर्म में है, ठीक है। ये हम लोगों ने कोई भी एटम लिया तो ये न्यूट्रल फॉर्म में, इट मीन्स कि इसके अंदर जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होंगे उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो इस एटम के अंदर होंगे। तो ओवरऑल ये क्या होगा, न्यूट्रल फॉर्म में होगा। अब अगर कोई भी रेडिएशन जो है वो इस एटम के ऊपर फॉल करती है तो वो क्या करेगी, जैसे ही रेडिएशन से इसके ऊपर फॉल करेंगी तो जो हमारे आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स हैं वो क्या करेंगे, वो इन रेडिएशंस को अब्जॉर्ब करेंगे। जैसे ही वो अब्जॉर्ब करेंगे वो एक्साइटेड स्टेट में आ जाएंगे। जब ये एक्साइटेड स्टेट में आएंगे तो ये क्या करेंगे कि ये इस शेल को जिसके अंदर ये रिवॉल्व कर रहे थे उसको छोड़ के बाहर निकल जाएंगे। जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिमूव होगा तो अब हमारे जो एटम है उसके अंदर जो है वो नंबर ऑफ प्रोटॉन जो है वो ज़्यादा हो गए as compare to number of electrons. तो इसलिए अब ओवरऑल इस शेल के, सॉरी, इस एटम के ऊपर कौन सा चार्ज डेवलप हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा। तो वो फिनोमेना या वो प्रोसेस जिसके अंदर जो है वो हम लोग जो है वो एटम को उसके आयंस में स्प्लिट आउट कर देते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस में उसे स्प्लिट आउट कर देते हैं, उस फिनोमेना को कहते हैं आयोनाइजेशन। तो आयोनाइजेशन किस तरह से होती है कि जब भी कोई भी रे, जब भी रेज जो है वो किसी भी न्यूट्रल एटम के ऊपर फॉल करती हैं तो वो क्या करते हैं कि वो उसके आउटर मोस्ट शेल में मौजूद इलेक्ट्रॉन को उसके शेल से जो है वो रिमूव कर देते हैं, उसे बाहर निकाल देते हैं। जैसे ही इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है तो उस एटम के ऊपर ओवरऑल पॉजिटिव चार्ज जो है वो डेवलप हो जाता है। जब एटम जो है वो अपने चार्जेस में स्प्लिट आउट हो जाता है तो उस फिनोमेना को कहते हैं आयोनाइजेशन। अब हम लोग ये देखेंगे कि हमारे जो, जो हमारे रेडिएशन से अल्फ़ा बीटा और गैमा उनकी कितनी पावर है आयोनाइजेशन के लिहाज से। तो जो हमारी अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं, ठीक है, हम लोग सबसे पहले अल्फ़ा पार्टिकल्स की बात करते हैं, ठीक है। अल्फ़ा पार्टिकल्स, अल्फ़ा पार्टिकल जो है इनकी आयोनाइजेशन पावर जो है ये बहुत ज़्यादा होती है। ये एटम्स को जो है वो बहुत इजीली और बहुत ज़्यादा जो है वो आयोनाइज कर देती है, मीन उसको उसके आयंस में जो है वो स्प्लिट आउट कर देती है। जैसे ही अल्फ़ा पार्टिकल्स जो है वो इसके ऊपर फॉल करते हैं, क्यों? क्योंकि इसके न्यूक्लियस के अंदर जो है वो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर और न्यूट्रॉन्स जो है वो बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए इसकी जो आयोनाइजेशन पावर है ये बहुत ज़्यादा होती है। ये एटम को जो वो उसके आयंस के अंदर जो वो बहुत इजीली जो वो स्प्लिट आउट कर देती हैं, तो इसलिए अल्फ़ा पार्टिकल्स की आयोनाइजेशन जो है वो सबसे हाई होगी, हाईएस्ट होगी, ठीक है। इसके बाद अब हम लोग अगर बीटा पार्टिकल्स की बात करें, ठीक है, बीटा पार्टिकल्स, तो इसमें क्योंकि हम लोगों ने बात की थी कि बीटा पार्टिकल जो है वो बेसिकली क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। इट मीन्स कि इनके अंदर जो हमारे नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो है वो as compare to number of neutrons जो है वो कम होते हैं, इसलिए जो है वो इनकी जो आयोनाइजेशन पावर है वो बहुत कम होती है। मीन्स कि अगर ये किसी भी, अगर हम लोग इसे गैस के अंदर से फॉर एग्जांपल किसी भी गैस में से पास आउट करेंगे तो क्या होगा, ये बहुत कम एटम्स को जो वो आयोनाइज करेंगे, क्योंकि इसकी पावर जो है वो इतनी ज़्यादा नहीं है कि ये सारे के सारे एटम्स को जो वो आयोनाइज कर सके, मीन्स कि उसके इलेक्ट्रॉन्स को जो वो रिमूव कर सके उसके आउटर मोस्ट शेल में से। तो इसलिए इसकी आयोनाइजेशन जो पावर है वो as compare to alpha particle जो है वो लो होगी, ठीक है। इसको हम लोग लिखेंगे कि ये लो है या इंटरमीडिएट के लिए। लास्ट जो है वो है हमारी गैमा रेडिएशंस या गैमा पार्टिकल्स। अब हम लोगों ने बात की थी कि जो हमारे गैमा पार्टिकल्स हैं वो बेसिकली क्या है कि वो जब भी हमारे कोई भी न्यूक्लियाई जो है वो एक्साइटेड स्टेट में होता है तो वो एक्साइटेड स्टेट से डी एक्साइटेड स्टेट में जब भी आता है तो वो जो रेडिएशन एमिट करता है वो हमारी बेसिकली क्या होते हैं, गैमा पार्टिकल्स होते हैं। मीन्स कि इसके अंदर जो है वो हम लोग प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स की बात नहीं करते, इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता, ये बिल्कुल न्यूट्रल होती हैं, ठीक है। तो इसलिए इनकी जो आयोनाइजेशन पावर है वो बहुत ही कम होती है as compare to beta particle जो वो लो होगी। और अगर हम लोग तीनों के साथ कंपेयर करेंगे तो फिर हम लोग लिखेंगे कि ये इसकी आयोनाइजेशन पावर जो है वो लीस्ट है, ठीक है, सबसे कम है। तो अल्फ़ा पार्टिकल्स की जो आयोनाइजेशन पावर है वो हमारी हाईएस्ट आएगी, सबसे ज़्यादा होगी। बीटा की as compare to alpha particles low होगी और गैमा की जो है वो as compare to beta particles भी लो होगी। मीन्स लीस्ट सबसे कम आयोनाइजेशन जो हमारी पावर है वो हमारी गैमा पार्टिकल्स है। वो क्यों है? क्योंकि ये इनके अंदर जो वो प्रोटॉन्स जो है वो बिल्कुल नहीं होते। हम लोग प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स की बात नहीं करते, बल्कि हम लोग ये बात करते हैं कि जब भी हमारे न्यूक्लियाई जो है वो एक्साइटेड स्टेट से डी एक्साइटेड स्टेट में आते हैं तो वो जो रेडिएशन एमिट करते हैं वो हमारी गैमा पार्टिकल्स होते हैं। अब जो हमारी नेक्स्ट प्रॉपर्टी है वो है हमारी पेनिट्रेटिंग पावर।
अगर हम लोग पावर के लिए पेनिट्रेटिंग एबिलिटी है, देखिए अगर हम लोग आयोनाइजेशन इफ़ेक्ट और पेनिट्रेटिंग इफ़ेक्ट को देखें तो आयोनाइज ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है। मीन्स कि जिन ऑपोजिट से मुराद ये नहीं है कि वो आयोनाइज कर रहा है तो ये उसे जो है वो कंबाइन कर रहा है, ऐसा नहीं है। मीन्स के पावर के लिहाज से ऑपोजिट है। जिन पार्टिकल्स की आयोनाइजेशन पावर ज़्यादा होगी उसकी पेनिट्रेटिंग पावर जो है वो उतनी ही कम होगी। तो पेनिट्रेटिंग पावर जो है वो एज़ कंपेयर टू आयोनाइजेशन क्या हमारी आ जाती है, ऑपोजिट आ जाती है, ठीक है। तो पेनिट्रेटिंग पावर बेसिकली क्या है कि अगर हम लोग फॉर एग्जांपल कोई भी पेपर या कोई भी मटेरियल लें, जस्ट सपोज हम लोग करते हैं, ठीक है, हम लोगों ने कोई मटेरियल लिया या पेपर लिया फॉर एग्जांपल, इसके पास हम लोग जो है वो कोई भी टॉर्च जो है वो इस तरह से लेके आते हैं, ठीक है। तो क्या होगा कि इसमें से जो जब लाइट पास आउट होगी तो कुछ लाइट जो है वो इस पेपर के अंदर से भी गुजर जाएगी। वो लाइट जो इसके अंदर से गुजर इट मीन्स कि वो उसके अंदर वो पेनिट्रेट होगी, इसके अंदर से गुजर जाना मीन्स कि पेनिट्रेट हो जाना, ठीक है। तो जो हमारी पेनिट्रेटिंग पावर है वो क्या है कि रेज का रेडिएशंस का किसी भी मटेरियल के अंदर से पास आउट हो जाना, ठीक है। तो अगर हम लोग पेनिट्रेटिंग पावर की बात करते हैं तो सबसे पहले उसी तरह हम लोग अल्फ़ा पार्टिकल्स की ही लेंगे। तो अल्फ़ा पार्टिकल्स हमारे क्या हैं, उसकी क्योंकि आयोनाइजेशन पावर जो है वो सबसे ज़्यादा है, हाईएस्ट है, तो इसकी जो पेनिट्रेटिंग पावर होगी वो सबसे कम होगी, ठीक है, लोएस्ट होगी, ठीक है। इट मीन्स कि ये कितनी इसकी बुक में भी हमें वैल्यूज़ बताई हुई है कि क्या अल्फ़ा पार्टिकल जो है वो जस्ट फ्यू सेंटीमीटर तक जो है वो पेनिट्रेट कर सकती है इन एयर, फ्यू सेंटीमीटर तक जो है वो पेनिट्रेट कर सकती है इन एयर। इट मीन्स कि इसकी पेनिट्रेटिव पावर जो है वो बहुत बहुत ही कम है। क्यों? क्योंकि ये जब भी किसी भी चीज़ में से पास आउट होती है, ठीक है, अगर हम लोग एयर की ही बात करें तो क्या करेंगे कि ये एयर पार्टिकल्स को जो वो आयोनाइज कर देंगे, अपनी जितनी भी एनर्जी होगी, जितनी भी पावर होगी उसकी, वो आयो एयर पार्टिकल्स को आयोनाइज करने में जो है वो यूटिलाइज़ कर देगी, जिसकी वजह से क्या होगा कि वो उसके अंदर से पास आउट नहीं हो सकेगी, उसके अंदर ही स्टक हो जाएगी, उन उसे आयोनाइज करने में ही सारी अपनी एनर्जी को यूटिलाइज़ कर लेगी। तो अल्फ़ा पार्टिकल्स को क्या है, किसी भी मटेरियल को आयोनाइज ज़्यादा करता है वो, इसलिए इसकी जो पेनिट्रेटिंग पावर होती है वो बहुत कम हो होती है, लीस्ट होती है या लोएस्ट है आपके लिए, ठीक है। सेकंड वन जो है वो है हमारे बीटा पार्टिकल्स, ठीक है।
अब हम लोगों ने बीटा पार्टिकल्स की जब बात की थी आयोनाइजेशन में तो हम लोगों ने कहा था कि बीटा के पार्टिकल्स की जो आयोनाइजेशन पावर है वो as compare to alpha particles जो है वो लो है। तो इसी तरह इसकी जो आयोनाइजेशन पेनिट्रेटिंग एबिलिटी है या पेनिट्रेटिंग जो पावर है वो भी इंटरमीडिएट ही होगी, मीन्स कि बहुत ज़्यादा भी नहीं होगी इसकी पावर, ठीक है, और बहुत कम भी नहीं होगी। तो इसको हम लोग लिखते हैं कि, कि ये क्या है, इंटरमीडिएट, मीन्स कि ये कुछ अपनी एनर्जी जो है वो इसमें से कुछ एनर्जी जो है वो एटम्स को आयोनाइज़ करने में यूटिलाइज़ कर लेगी और कुछ एनर्जी जो है वो उसमें से पास आउट करने के लिए यूज़ कर लेगी। इसलिए जो इसकी एबिलिटी है वो इंटरमीडिएट है, क्योंकि वो अपनी एनर्जी को जो है वो प्रॉपरली जो है वो ना तो आयोनाइजेशन में यूज़ करे ना ही पास आउट करने के लिए यूज़ करें। कुछ एनर्जी उसकी यूज़ हो जाएगी एयर पार्टिकल्स को आयोनाइज़ करने में, कुछ एनर्जी जो वो उसकी यूज़ होगी एयर पार्टिकल्स में से पास आउट होने में। तो इसकी जो एबिलिटी है वो है few metre in air, means के एयर में से जो है वो फ्यू मीटर तक जो है वो इजीली पास आउट हो सकती है। अब हमारी जो लास्ट है वो है हमारे गैमा पार्टिकल्स, ठीक है। अब हम लोगों ने गैमा पार्टिकल्स के जब आयोनाइजेशन की बात की थी तो हम लोगों ने कहा था कि गैमा पार्टिकल्स जो है वो किसी भी मटेरियल को जो वो आयोनाइज नहीं कर सकते, ठीक है। कि आयोनाइजेशन जो है वो अबिल पावर जो है वो बहुत कम होती है, लीस्ट होती है as compare to other radiation से या पार्टिकल्स। तो इसलिए इसकी जो पेनिट्रेटिंग पावर होगी वो सबसे हाई होगी, मीन्स हाईएस्ट इसकी पेनिट्रेटिंग पावर होगी। मीन्स के एयर पार्टिकल्स को जो ये आयोनाइज नहीं करेगी तो बल्कि अपनी सारी की सारी जो एनर्जी है उस एयर पार्टिकल्स में से पास आउट होने में ही यूटिलाइज कर लेगी। इसलिए जो है वो ये फ्यू सेवरल हंड्रेड मीटर तक जो है वो ट्रैवल कर सकते हैं in air, several hundred metre. तो इसका मतलब है कि जहाँ पे हमारी गैमा रेडिएशन जो है वो अमिट हो रही होंगी वहाँ पे हमें जो है वो ज़्यादा प्रिकॉशन मेजर्स जो है वो यूज़ करने पड़ेंगे और हमें ऐसा मटेरियल यूज़ करना पड़ेगा जो कि बहुत ज़्यादा थिक हो ताकि उसके अंदर जो है वो गैमा पार्टिकल्स को जो है वो अब्जॉर्ब किया जा सके और कि किसी भी किस्म का जो है वो हमें नुकसान या डैमेज जो है वो ना हो सके। तो ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें जो है वो हम लोगों ने रेडिएशंस के नेचर को स्टडी किया और उनकी प्रॉपर्टीज़ को जो है वो स्टडी किया। तो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में जो है वो हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को स्टडी करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।